जय माता दी। आप सभी का आपके अपने चैनल Astrofriend Anshu में स्वागत है। मैं डॉक्टर अंशु गुप्ता आज के इस वीडियो में आपको बताने जा रही हूँ कैसा रहेगा Meen Rashi का साल 2024। कैसा रहेगा साल 2024 में Meen Rashi का स्वास्थ्य, शिक्षा, रिलेशनशिप, नौकरी और व्यवसाय, और साथ ही जानेंगे वो अचूक उपाय जिसको करने से Meen Rashi के जातक अपना जीवन खुशी-खुशी व्यतीत करेंगे। इसलिए वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा, वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होने वाला है। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल नोटिफिकेशन को ऑन करके ऑल पे क्लिक करें। आइए अब जानते हैं Meen Rashi की गोचरी स्थिति, क्योंकि हमारे जीवन में जो भी घटनाएं घटती हैं गोचर के अनुसार ही घटती हैं। तो Meen Rashi के फर्स्ट हाउस में गुरु बृहस्पति अपनी ही स्वयं की राशि में गोचर कर रहे हैं। सेकेंड हाउस में राहु गोचर कर रहे हैं, एट्थ हाउस में केतु गोचर कर रहे हैं, नाइन्थ हाउस में शुक्र और बुध गोचर कर रहे हैं, टेंथ हाउस में सूर्य और मंगल गोचर कर रहे हैं, ट्वेल्थ हाउस में शनि अपनी ही मूल त्रिकोण राशि में गोचर कर रहे हैं। तो गोचर के अनुसार कैसी रहेगी साल 2024 में आपकी सेहत? तो साल 2024 में लग्न लॉर्ड यानी कि फर्स्ट हाउस के स्वामी गुरु बृहस्पति अपनी ही राशि में गोचर कर रहे हैं। तो ऐसी स्थिति में सेहत को लेके कोई बड़ी समस्या नहीं दिखाई दे रही है, परंतु साल 2024 में आपका खाने पीने पर ज़्यादा ध्यान रहेगा। बाहर का खाना पीना ज़्यादा शुरू करेंगे, घूमना फिरना बहुत होगा, तो आपको जंक फूड और बाहर का खाना अवॉइड करना होगा। ज़्यादा जंक फूड या ज़्यादा बाहर का खाना खाने से आपको स्टमक इन्फेक्शन, स्टमक पेन की शिकायत हो सकती है। 2024 में आपको अपनी सेहत पर ध्यान देना होगा, क्योंकि यदि आप अपनी सेहत पर ध्यान नहीं देंगे, इग्नोर करेंगे, तो समस्याएं आपकी बढ़ सकती है। तो जब भी आप बाहर जाएं तो जंक फूड को अवॉइड करें, सेहत पर ध्यान रखें, कम से कम बाहर का खाना खाएं, घर के खाने को महत्व दें। कैसी रहेगी रिलेशनशिप और स्टडीज़ आपकी 2024 में? तो फिफ्थ लॉर्ड चंद्रमा है जो जल्दी जल्दी राशि परिवर्तन करते हैं, परंतु यहाँ पंचम भाव में यानी कि फिफ्थ हाउस पर गुरु बृहस्पति की दृष्टि पड़ रही है। तो ऐसे में 2024 में स्टडीज़ और रिलेशनशिप दोनों ही आपकी अच्छी चलेगी।
आप अपनी स्टडीज़ पर फोकस करेंगे, परंतु स्टडी लॉर्ड चंद्रमा है तो आपका मन जल्दी जल्दी डाइवर्ट होगा, मन भटकेगा, आप ओवर कॉन्फिडेंस भी हो जाएंगे कि मुझे तो सब कुछ ही आता है तो मुझे अभी पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं है। घूमने फिरने पे ध्यान देंगे, दोस्तों के साथ समय व्यतीत करेंगे, सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा समय व्यतीत करेंगे। तो आपको अपनी स्टडीज़ पर पूरा फोकस करना है, आपको पूरे कॉन्फिडेंस और कंसंट्रेशन के साथ अपनी स्टडीज़ करनी है, ओवर कॉन्फिडेंस नहीं करना है। साथ ही साथ आपको अपनी स्टडीज़ में संभल कर रहना है। जो लोग एक्स्ट्रा स्टडीज़ कर रहे हैं जैसे C A, C S, I S, I P S, किसी भी बैंकिंग क्षेत्र में काम करने का प्रयास कर रहे हैं या गवर्नमेंट जॉब के लिए प्रयास कर रहे हैं, तो आपको भी ओवर कॉन्फिडेंट नहीं होना है कि मुझे यहाँ पे ट्राई करना है, मुझे पता है कि हंड्रेड परसेंट मुझे गवर्नमेंट जॉब मिल ही जाएगा या मेरा ये सेमेस्टर क्लियर हो ही जाएगा। आपको अपनी स्टडीज़ पे फोकस करना है, तभी आपका वो सेमेस्टर क्लियर होगा, तभी आपको गवर्नमेंट जॉब के योग बनेंगे। रिलेशनशिप भी आपकी अच्छी रहेगी, परंतु आपको रिलेशनशिप में संभल कर चलना है, क्योंकि जैसे चंद्रमा रोज घटता और बढ़ता है तो आप अपने पार्टनर पर कुछ ज़्यादा ही एक्सपेक्टेशन रखेंगे। आपको अचानक ही गुस्सा आएगा, अचानक ही आप उन पर शक करने लगेंगे, जिसके कारण आप दोनों के बीच में परेशानियां उत्पन्न हो सकती है। इसलिए 2024 में आपको अपनी रिलेशनशिप को स्मूथ रखने के लिए संभल कर चलना होगा। किसी की बातों पर नहीं आना है, किसी की बातों पर विश्वास नहीं करना है। अक्टूबर के आसपास आपका ही फ्रेंड सर्कल आप दोनों के बीच में कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग क्रिएट करवाएगा, इसलिए कोई भी डिसीज़न ले, अपना सेल्फ डिसीज़न लें, किसी की सुनकर कोई भी कार्य पर डिसीज़न ना लें। कैसी रहेगी मैरिड लाइफ साल 2024 में? तो सेवेंथ लॉर्ड बुध नाइन्थ हाउस में गोचर कर रहे हैं, आपके लक हाउस में गोचर कर रहे हैं। वैवाहिक जीवन 2024 में बहुत अच्छा रहेगा। एक दूसरे की केयर करते हुए चलेंगे, एक दूसरे को बहुत अच्छे से समझते हुए चलेंगे, यहाँ तक कि आप एक दूसरे को कैरियर में भी हेल्प करेंगे। कोई भी महत्वपूर्ण डिसीजन है परिवार का, उसको मिलकर निर्णय लेंगे। जिनके विवाह में बाधा आ रही थी, अभी तक विवाह नहीं हुआ था, विवाह में देरी हो रही थी, तो 2024 में विवाह के बहुत ही उत्तम योग बन रहे हैं। कैसा रहेगा Meen Rashi का नौकरी और व्यवसाय साल 2024 में? तो यहाँ पर आपके लक लॉर्ड यानी कि नाइन्थ हाउस के स्वामी मंगल टेंथ हाउस में गोचर कर रहे हैं और टेंथ लॉर्ड आपके गुरु बृहस्पति लग्न में गोचर कर रहे हैं, यानी कि फर्स्ट हाउस में गोचर कर रहे हैं। बहुत ही उत्तम योग बना रहे हैं। जनवरी से लेकर मई तक कैरियर आपका बहुत अच्छा रहेगा। मनचाही नौकरी के योग बन रहे हैं। जिनका प्रमोशन रुका हुआ है उनका प्रमोशन बन रहा है। तरक्की और लाभ के पूर्ण योग बन रहे हैं।
जो Meen Rashi के जातक विदेश जाना चाहते हैं या किसी एमएनसी कंपनी में जॉब करना चाहते हैं, बहुत समय से प्रयास कर रहे थे परंतु जॉब नहीं मिल पा रही थी, तो 2024 में बहुत ही उत्तम योग बन रहा है। व्यापारी वर्ग के लिए भी जनवरी से लेकर मई तक बहुत ही अच्छे योग बन रहे हैं। आप व्यापार में तरक्की और लाभ कमाएंगे। साथ ही साथ बहुत समय से कोई नया कार्य करने का प्रयास कर रहे थे तो जनवरी से लेकर मई तक का समय बहुत अच्छा है। आप किसी भी प्रकार का नया व्यवसाय शुरू करने का सोच रहे हैं तो शुरू कर सकते हैं। जून से लेकर अक्टूबर तक आपको नौकरी और व्यवसाय दोनों में ही संभल कर चलना होगा। कोई भी महत्वपूर्ण डिसीजन है तो वो आप स्वयं और अपने परिवार की सहमति से डिस्कस करके ही लीजिएगा। नवंबर और दिसंबर आपकी नौकरी और व्यवसाय के लिए अच्छा रहेगा। आपकी नौकरी और व्यवसाय में अच्छा ग्रोथ होगा और साथ ही साथ विदेश यात्रा के भी योग बन रहे हैं। यदि आप कोई प्रॉपर्टी और वाहन लेने का सोच रहे थे तो नवंबर और दिसंबर अच्छा समय है, आप प्रॉपर्टी और वाहन ले सकते हैं। परंतु जीवन का कोई भी महत्वपूर्ण डिसीजन है तो उसे आप अपने परिवार के साथ डिस्कस करके ही लीजिएगा। किसी भी प्रकार का धन यदि आपसे कोई कर्जा लेने के लिए कह रहा है, मांग रहा है, तो सोच समझ कर ही दीजिएगा। धन की और आर्थिक स्थिति आपकी कैसी रहेगी साल 2024 में? तो साल 2024 में आपकी धन की और आर्थिक स्थिति अच्छी है। यहाँ तक कि आपको 2024 में पैतृक संपत्ति बनने मिलने का भी पूर्ण योग बन रहा है। कौन से हैं वो उपाय जो आपने साल 2024 में ज़रूर करने हैं? तो साल 2024 में आपने रोज़ गाय को रोटी पर हल्दी, गुड़ और देसी घी रखकर रोज़ खिलाना है। रोज़ आप 108 बार गायत्री मंत्र का जाप करेंगे और रोज़ आपने पीले चंदन का तिलक ज़रूर लगाना है। सूर्यास्त के समय यानी कि शाम को 4 से 6 के बीच में आपने माँ तुलसी के आगे देसी घी का दीपक ज़रूर जलाना है। ये उपाय करने से Meen Rashi के जातक साल 2024 खुशी-खुशी व्यतीत करेंगे। तो मित्रों, ये थी जानकारी कि Meen Rashi का कैसा रहेगा साल 2024।
तो इस जानकारी को अपने तक ही सीमित ना रख के ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, वीडियो को लाइक जरूर करें और यदि आपका कोई प्रश्न है तो वीडियो के कमेंट बॉक्स में लिखकर पूछ सकते हैं। जय माता दी, आपका दिन शुभ हो।